नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से संबंधित एक और नया ताज़ा अपडेट, latest News आप सभी पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। 22 जिलों के पेंशन धारकों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि 22 जिलों के पेंशन धारकों को April 2024 में तीन तीन हज़ार रुपये पेंशन का भुगतान होना प्रारंभ हो गया है। यानी कि तीन तीन हज़ार रुपये लाभार्थियों के बैंक खाते में आना शुरू हो गए हैं। यह लाभ दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा पेंशन धारकों को मिलना शुरू हो गया है। किस तारीख में ये पेंशन का भुगतान सरकार द्वारा किया गया है, वह तारीख भी हम आपको दिखाने वाले हैं। प्रूफ के साथ सभी जानकारी आपको मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और प्रूफ के साथ सभी जानकारी आपको अपडेट करा देते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर पेंशन धारक का नाम होता है, यहाँ पर बेनिफिशियरी यानी कि लाभार्थी कोड, यहाँ पर एजेंसी कोड, यहाँ पर स्कीम कोड, यहाँ पर पर्पज नेम देखिए लिखा है ओल्ड एज सम्मान अलाउंस, यानी कि जो ये लाभ दिया गया है दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा। वैसे तो 22 जिलों में ये पेंशन का भुगतान सरकार की तरफ से करना प्रारंभ हो गया है, यानी कि पेंशन का लाभ मिलना तीन तीन हज़ार रुपये का सरकार की तरफ से लाभार्थियों को दिया जा रहा है। लेकिन जो हम यहाँ पर सबसे पहले आपको अपडेट करा रहे हैं ये वृद्धावस्था पेंशन धारक का है। अब देखिए यहाँ पर अकाउंट नंबर से इनको पेमेंट किया गया है, इनका बैंक खाता इस बैंक में है। तीन हज़ार रुपये यहाँ पर अमाउंट देखिए लिखी हुई है तीन हज़ार रुपये। यहाँ पर प्रूफ के साथ सभी जानकारी आपको दी जाएगी। रिक्वेस्ट की गई थी 20 April 2024 को, वैलिडेशन स्टेटस कंप्लीट हुआ था 20 April 2024 को ही। Fund status approved by agency ये भी 20 April 2024 को ही अप्रूव्ड हो गया था। अब नीचे आइएगा, जो फाइल स्टेटस है बैंक रिसीव 20 April 2024, क्रेडिट स्टेटस पेमेंट सक्सेस यानी कि सफलतापूर्वक तीन हज़ार रुपये पेंशन के इन लाभार्थियों को मिल चुके हैं। अब देखिए इसमें अपडेट कराया गया है, यहाँ पर आप इसको पढ़ सकते हैं। जो P F M S I D transaction I D number है यहाँ पर लिखा हुआ है, हमने हाइड किया हुआ है। यू टी आर नंबर होता है वह भी हमने यहाँ पर हाइड किया हुआ है। ट्रांजैक्शन डेट देखिए, बैंक ट्रांजैक्शन डेट लिखा है बाईस चार दो हज़ार चौबीस।
क्रेडिट डेट यानी कि जो क्रेडिट डेट है वे यहाँ पर देखिए बाईस चार दो हज़ार चौबीस लिखा हुआ है, यानी कि इस तारीख में तीन हज़ार रुपये pension के, यानी कि तीन हज़ार रुपये pension जो राशि थी वह बाईस अप्रैल 2024 को इन लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की गई है। देखिए यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस राज्य में कुल 22 ही ज़िले हैं। अब 22 ज़िलों में एक ही तारीख में तो pension का भुगतान करना संभव नहीं है, तो सरकार देखिए किसी ज़िले में तो 20 या 22 अप्रैल को pension का लाभ लाभार्थियों को दिया गया, अब किसी को 24 तारीख में मिलेगा, किसी को 27 में मिलेगा, किसी को 28 में मिलेगा। सभी ज़िलों की तारीख अलग-अलग हो सकती है, pension बैंक खाते में ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र करने की भी अलग तारीख हो सकती है। अब देखिए इस ज़िले में, इन ज़िले के जो लाभार्थी होंगे, इन लाभार्थी को 22 अप्रैल को pension का लाभ मिल चुका है। अब हम बात कर रहे हैं 22 ज़िलों के बारे में, तो यहाँ पर आप देखिए आप ऑनलाइन भी अपनी pension का स्टेटस चेक कर सकते हैं। आप स्वयं देख सकते हैं कि आपके बैंक खाते में किस तारीख में ये pension का पैसा सरकार की तरफ से क्रेडिट किया गया है। जिस भी आप योजना का लाभ ले रहे हैं उस योजना का लाभ देखिए, जैसे यहाँ पर लिखा है pension पर्पस नेम देखिए लिखा है, तो इन लाभार्थी को जो लाभ ले रहे हैं ये ओल्ड एज यानी कि वृद्धावस्था सम्मान भत्ता योजना इनको दिया जा रहा है। इस योजना के तहत इनको pension का लाभ मिल रहा है। यदि आप दिव्यांग तो यहाँ पर डिसेबिलिटी भी लिखा आ सकता है, और यदि आप विधवा महिला या तलाकशुदा परित्यक्ता महिला pension योजना का लाभ ले रहे हैं तो यहाँ पर इंग्लिश में उसका नाम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए जो 22 ज़िले हैं, कुल 22 ज़िले हरियाणा राज्य में आते हैं, तो आप कह सकते हैं हरियाणा राज्य के 22 ज़िलों में अप्रैल महीने से pension का लाभ मिलना सरकार की तरफ से ट्रांसफ़र हो गया है। यह लाभ सभी 22 जिलों के दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाना है। देखिए यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 1 जनवरी 2024 से pension में बढ़ोतरी की गई थी दो सौ पचास रुपये की। पहले इस राज्य में दो हज़ार, देखिए दो हज़ार सात सौ पचास रुपये pension के दिए जाते थे, लेकिन 1 जनवरी 2024 से pension में बढ़ोतरी होने के बाद प्रति महीना तीन तीन हज़ार रुपये pension मिलना शुरू हुई। अब जो जनवरी महीने की pension है वह फरवरी महीने में तीन हज़ार रुपये ट्रांसफ़र की गई लाभार्थियों के बैंक खाते में। अब जो फरवरी महीने की pension थी वह मार्च के महीने में ट्रांसफ़र की गई तीन तीन हज़ार रुपये लाभार्थियों के बैंक खाते में। अब जो मार्च महीने की pension है सरकार फिलहाल वह लाभार्थियों बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर रही है तीन तीन हज़ार रुपये अप्रैल के महीने में।
ध्यान से इस प्रकार से आप इसको समझना है। तो देखिए, आप कह सकते हैं बीस, माफ़ कीजिएगा, बाईस April 2024 को इन लाभार्थियों पेंशन राशि दी गई है, वह मार्च महीने की थी। मार्च महीने की तीन हज़ार रुपये पेंशन राशि इन लाभार्थियों के बैंक खाते में सफलतापूर्वक क्रेडिट यानी कि ट्रांसफ़र की जा चुकी है। ऑनलाइन आप अपनी कैसे पेंशन का स्टेटस देख सकते हैं, कैसे देखा जाता है कि आपके बैंक खाते में पेंशन राशि आई या फिर नहीं आई है। देखिए, इसके ऊपर हमने पहले ही एक वीडियो बनाई गई है, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप उसको देखिए और ध्यान से समझिए। इसी प्रकार से स्टेप बाय स्टेप आप भी ऑनलाइन अपनी पेंशन पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।